हरे कृष्णा। तो एक प्रश्न पूछा जाता है, भगवान से व्यक्तिगत संबंध कैसे जोड़ें, कैसे भगवान से हम प्रेम कर सकते हैं? तो किसी भी व्यक्ति से प्रेम करने के लिए उसके प्रति एक सौहार्द होने की ज़रूरत है और उसके लिए मन में उत्कट अभिलाषा बहुत ज़रूरी है। तो जब अभिलाषा के साथ व्यक्ति प्रयत्न करता है उस व्यक्ति से संबंध जोड़ने के लिए, तो उसकी सेवा करना शुरू करते हैं। तो जिस प्रकार एक स्त्री और पुरुष, उनका विवाह होता है, शुरुआत में वो अनजाने होते हैं एक दूसरे से, वो नहीं जानते हैं कौन कैसा है, उनका व्यवहार क्या है। पर धीरे धीरे जब एक साथ रहते हैं, एक दूसरे की सेवा करते हैं, एक दूसरे को समझते हैं, एक दूसरे से अपनापन शेयर करते हैं, तो उनसे प्रेम उत्पन्न होता है। तो इसी प्रकार जब हम भगवान की सेवा करेंगे, भगवान की जो ज़रूरतें हैं उसको जानेंगे, भगवान के निर्देशों को सुनेंगे और उनका पालन करेंगे, तो धीरे धीरे हम भगवान से प्रेम उत्पन्न करना शुरू कर देंगे। तो दो चीज़ें हैं बहुत ज़रूरी, जैसे हम भगवान से संबंध जोड़ने के लिए महत्वपूर्ण हैं। एक है सेवा। तो भगवान गीता में बताते हैं कि किस प्रकार आप मेरी सेवा कीजिए। भगवान कहते हैं जो भी आप करते हैं, जो भी आप खाते हैं, जो भी कार्य आप करते हैं, जिस भी दान को आप देते हैं, जो भी तपस्या आप करते हैं, आप उसको मुझे अर्पण कीजिए। तो भगवान को केंद्र बिंदु में रखकर अगर हम उनको चीज़ें अर्पण करें तो भगवान की सेवा बन जाती है और उस सेवा से हमारे हृदय का शुद्धिकरण होता है। जब हम हृदय का शुद्धिकरण शुरू करते हैं, धीरे धीरे हमारा जो सुप्त प्रेम है भगवान के प्रति वो जागृत होता है और हमारा भगवान से संबंध जुड़ना और मजबूत हो जाता है। भगवान कहते हैं गीता में, बहुत ही आसान है भक्ति करना। कितना आसान है? भगवान कहते हैं पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति। भगवान कहते हैं मुझे ज़्यादा चीज़ें, ज़्यादा बड़ी बड़ी चीज़ें नहीं चाहिए। क्या चाहिए? थोड़ा सा अगर आप मुझे भोजन दीजिए, थोड़ा सा जल दीजिए, अरे कुछ नहीं तो आप मुझे पत्ता दीजिए। पर कैसे दीजिए? भक्ति से। अगर भक्ति भाव से हम भगवान को चीज़ें अर्पण करेंगे तो भगवान उसको ग्रहण करते हैं और उस प्रकार हमारा और भगवान का संबंध और मजबूत हो जाता है। और दूसरा जो था वो है स्वाध्याय। स्वाध्याय में अनेक चीज़ें आती हैं, विशेष कर कर भगवान के बारे में श्रवण करना और भगवान के नामों का जप करना। देखिए, भगवान के बारे में श्रवण करके हम भगवान को जान सकते हैं, भगवान को और अच्छे से समझ सकते हैं। किसी भी व्यक्ति से अगर संबंध जोड़ना है तो उनको समझना ज़रूरी है, उनकी लाइक्स और डिसलाइक्स, उनकी इच्छाएं, उन्हें क्या पसंद है क्या पसंद नहीं है, ये समझना ज़रूरी है। तब हमारा संबंध जो ज़्यादा अच्छे से जुड़ सकता है। उसी तरह जब भगवान से श्रवण करते हैं, भगवान के बारे में सुनते हैं, तो हम समझ सकते हैं भगवान को क्या अच्छा लगता है, भगवान को क्या अच्छा नहीं लगता है, और उस प्रकार हम पालन कर सकते हैं। और आज के युग में भगवान से संबंध जोड़ने का सबसे आसान तरीका है भगवान के नामों का जप करना। देखिए, जब हम दो लोग आपस में संबंध जोड़ते हैं, एक दूसरे का Mobile नंबर शेयर करते हैं। तो जिस प्रकार मोबाइल नंबर में दस अंक होते हैं और अगर आप उस नंबर को अपने फ़ोन में डायल करते हैं तो तुरंत वो जो व्यक्ति है उससे आपका संपर्क हो जाता है, उनसे आपकी बात हो सकती है। तो उसी तरह भगवान से संबंध जोड़ने के लिए भगवान ने हमें सोलह शब्दों का एक डायरेक्ट कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है। वो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट नंबर क्या है? वो है हरे कृष्ण महामंत्र। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। ये सोलह शब्दों का महामंत्र अगर हम जप करेंगे नियमित रूप से, भगवान से सीधे हम संपर्क जोड़ सकते हैं। और विशेष करके इस महामंत्र के जप में कोई बाधाएं नहीं है, कोई कठिनाई नहीं है, ना ही कोई नेटवर्क कंजेशन है या फिर कोई कॉल फेलियर है। ये नंबर सीधे भगवान को कनेक्ट करते हैं। तो इसलिए भगवान गीता में बताते हैं, सततम कीर्तयन्तो माम यतन्तश्च दृढ़व्रता नमस्यन्तश्च माम भक्त्या नित्ययुक्ता उपासते। जो मेरे भक्त हैं सतत मेरे नामों का कीर्तन करते रहते हैं और इस प्रकार मुझे स्मरण करते रहते हैं, मुझे याद करते रहते हैं। तो जब हम भगवान को सतत नाम जप के माध्यम से, स्वाध्याय के माध्यम से याद करेंगे, उनके बारे में श्रवण करेंगे, उनकी सेवा करेंगे, इस विशेष पद्धति द्वारा हम भगवान से अपना जो संबंध है वो और सुदृढ़ करेंगे और अंततोगत्वा भगवान के धाम गोलोक वृंदावन पहुंच जाएंगे। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna Television और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.